नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर सुमित प्रजापति आप सभी का Shivatwa Ayurveda यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा वो anaemia का पार्ट थर्ड होगा। अभी तक हमने anaemia के पार्ट वन एंड पार्ट टू में क्या क्या डिस्कस किया है। हमने anaemia के पार्ट वन में आरबीसीज क्या होती है, हीमोग्लोबिन क्या होता है, उनका फॉर्मेशन कैसे होता है, उसके बारे में जानकारी ली थी। फिर anaemia के पार्ट टू में हमने डिफरेंट टाइप के एनीमियाज को क्लासिफाइड किया कि किस तरीके से इनको मॉर्फोलॉजिकली एंड इटियोलॉजिकली क्लासीफाई किया जाता है, उनके स्पेसिफिक कुछ Sign & Symptoms के बारे में भी जाना। और आज का जो वीडियो होगा उसमें हम आ, उसके Sign & Symptoms, उसको डायग्नोस किस तरीके से किया जा सकता है और उसके ट्रीटमेंट की ट्रीटमेंट को डिस्क्राइब करने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन, जो कि मैं बताता ही हूँ कि आर anaemia क्या होता है कि it is a blood disorder characterized by reduction of RBC count, haemoglobin content and packed cell volume, जो कि मैं पहले anaemia के पार्ट वन एंड पार्ट टू में हर बार बताता आ रहा हूं कि anaemia क्या होता है कि RBC count, haemoglobin content and packed cell volume यानी कि पीसीवी की वैल्यू जब कम हो जाए तो उस कंडीशन को हम anaemia बोलते हैं। अब हम Sign & Symptoms की बात करते हैं। सबसे पहले हमें देखने को मिलता है स्प्लीनोमेगैली। स्प्लीनोमेगैली किस कंडीशन में देखने को मिल सकता है कि मान लीजिए हीमोलाइटिक anaemia हो रहा है, तो हीमोलाइटिक anaemia की कंडीशन में क्या होता है कि आरबीसी का डिस्ट्रक्शन तेज गति से होता है। तो आरबीसी का डिस्ट्रक्शन जब तेज गति से होता है, अब क्योंकि आरबीसी का ग्रेवयार्ड किसको बोलते हैं, स्प्लीन को बोलते हैं, इसीलिए आरबीसी का डिस्ट्रक्शन जब बढ़ता है तो स्प्लीन को ज्यादा काम करना पड़ता है, वर्कलोड बढ़ता है, तो स्प्लीन अपनी साइज और अपने शेप में वृद्धि कर लेती है, तो इसी कंडीशन को हम स्प्लीनोमेगैली बोलते हैं। तो इसीलिए हीमोलाइटिक anaemia की कंडीशन में स्प्लीनोमेगैली मिल सकती है और हिपेटोमेगैली मिल सकती है, क्योंकि हीमोग्लोबिन मान लीजिए कम बन रहा है या आरबीसी का प्रोडक्शन कम हो रहा है, तो इरिथ्रोपोइटिन या जो भी डिफरेंट टाइप के इरिथ्रोपोइसिस के अंदर एंजाइम्स काम में आ सकते हैं, तो उनका जो फॉर्मेशन होता है वो हिपेटो मतलब कि लीवर के अंदर होता है। इसीलिए जब उनकी डिमांड बढ़ेगी तो लीवर को काम ज्यादा करना पड़ेगा, तो वो भी अपनी साइज एंड शेप में वृद्धि करेगा, तो हिपेटोमेगैली देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कुछ डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स देखने को मिल सकते हैं, लाइक एनोरेक्सिया, पेशेंट को भूख नहीं लगेगी, नोजिया वॉमिटिंग की कंडीशन होगी, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होगा, कॉन्स्टिपेशन रह सकता है। इसके अलावा atrophy of papilla of tongue in pernicious anaemia. Pernicious anaemia में क्या होता है, पर्निशियस anaemia किसकी कमी से होता है, it is a nutritional deficiency anaemia होता है, जो कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। अब क्योंकि जो नॉर्मल टंग होती है उसके ऊपर पेपिलाज होते हैं, जिसकी वजह से टंग जो होती है वो बहुत रफ होती है, लेकिन पर्निशियस anaemia में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से इसकी रफनेस चल, चली जाती है, एक तरीके से पेपिलाज का एट्रोफी हो जाती है, पेपिला पूरी खत्म हो जाती है, पूरा टेस्टलेस हो जाता है जो जीभ होती है। इसी वजह से इसकी टंग जो होती है वो एकदम शाइनी एंड स्मूथ दिखती है। इसी कंडीशन को हम atrophy of papilla of tongue बोलते हैं। शाइनी एंड स्मूथ टंग देखने को मिलती है किसमें? पर्निशियस एनीमिया में। इसके अलावा नेक्रोटिक लीजन्स मिलते हैं माउथ एंड फेरिंग्स में in aplastic anaemia. Aplastic anaemia किसकी वजह से हो रहा था? बोन मैरो डिफॉर्मिटी की वजह से। बोन मैरो में भी स्पेशली कौन सी? रेड बोन मैरो में डिफॉर्मिटी की वजह से जो था वो ए प्लास्टिक एनीमिया हो रहा था, और इसकी वजह से माउथ एंड फेरिंग्स के अंदर नेक्रोटिक लीजन्स यानी कि कुछ घाव देखने को मिलते हैं। इसके अलावा colour of stool changes to black. Colour of stool changes to black किस कंडीशन में देखने को मिल सकता है? अगर हेमरेजिक कंडीशन हो, स्पेसिफिकली अगर इंटेस्टाइनल हेमरेज हो रहा हो। इंटेस्टाइनल हेमरेज की वजह से जो भी ब्लड निकलता है वो उसका धीरे धीरे डाइजेशन होने लगता है, जिसकी वजह से जो उसका आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन पार्ट होता है उसका पूरा ही डिस्ट्रक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से जो रेड पार्टिकल्स होते हैं वो सारे ब्लैक में चेंज हो जाते हैं। इसी वजह से उसका स्टूल भी ब्लैक कलर के अंदर चेंज हो जाता है। किस कंडीशन में देखने को मिलता है? हेमरेज, इंटेस्टाइनल हेमरेज की कंडीशन में देखने को मिलता है। इसके अलावा रीनल डिस्फंक्शन भी मिल सकता है, जिसमें स्पेसिफिकली एल्बुमिनूरिया देखने को मिलेगा। इसके अलावा colour of skin and mucous membrane become pale. Pale का मतलब होता है कि जो अपनी स्किन के अंदर लालिमा रहती है, जो रेडनेस रहती है, वो रेडनेस चली जाती है। स्किन जो होती है वो पूरी वाइटिश के अंदर चेंज हो जाती है, तो उस कंडीशन को हम पेल बोलते हैं। तो skin and mucous membrane become pale, more prominent in buccal and pharyngeal mucous membrane and conjunctiva, lips, palm and nail bed. Specifically conjunctiva के अंदर जो होता है, ये जो पार्ट होता है इसको हम लोअर पैल्पेब्रल पार्ट बोलते हैं, कंजक्टाइवा। इसके अंदर हमें पेलनेस देखने को मिलती है। जनरली अगर हम अगर किसी हेल्दी पर्सन की अगर ये लोअर पैल्पेब्रा देखें तो वो हमें रेडिश मिलेगी, आ, उसके अंदर हमें रेडिशनेस देखने को मिलेगी, मतलब कि उस पेशेंट में आरबीसी की कोई कमी नहीं है। लेकिन अगर किसी पेशेंट को एनीमिया है तो उस पेशेंट के अंदर ये जो लोअर पैल्पेब्रल मेम्ब्रेन होगी ये हमें पेल देखने को मिलेगी, इसके रेडिशनेस पूरी खत्म हो सकती है। और देखें तो skin lose elasticity and become thin and dry, क्योंकि प्लाज्मा ऊज आउट होने लग जाता है। हिमेटोक्रिट वैल्यू अगर बढ़ जाती है इसका मतलब कि प्लाज्मा का कहीं ना कहीं लीकेज हो रहा है, तो इस वजह से skin lose elasticity become thin and dry, यानी कि एक तरीके से डिहाइड्रेशन की कंडीशन डेवलप हो जाती है। डिहाइड्रेशन की वजह से ही स्किन की इलास्टिसिटी खत्म हो जाती है और वो पतली और ड्राई हो जाती है। इसके अलावा thinning and loose and early greying of hairs, यानी कि जैसा बोलते हैं आजकल ये कंडीशन बहुत ज्यादा देखने को मिलती है कि यंगस्टर्स के अंदर ही बालों के बाल जो होते हैं वो बहुत ज्यादा ग्रे हो जाते हैं और अर्ली ग्रेशनेस आ जाती है, अर्ली व्हाइट हेयर्स देखने को मिलते हैं, बहुत पतले बाल या फिर गंजापन देखने को मिलता है। तो उसका कहीं ना कहीं एक कारण होता है anaemia. तो anaemia की वजह से भी ये कंडीशन डेवलप हो सकती है, अर्ली एलोपेशिया की कंडीशन डेवलप हो सकती है। इसके अलावा ब्रिटल नेल्स देखने को मिलते हैं। ब्रिटल नेल्स क्यों? ब्रिटल नेल्स यानी कि आसानी से अगर उन नाखूनों पे कोई थोड़ा सा भी अगर चोट लग जाए तो ये टूट सकते हैं, क्रैक्स इनमें देखने को मिलते हैं, तो ये ब्रिटल नेल्स मिलते हैं। ये किस कंडीशन में देखने को मिलते हैं? स्पेसिफिकली आयरन डेफिशिएंसी anaemia में ब्रिटल नेल्स देखने को मिलते हैं। किस कंडीशन में? आयरन डेफिशिएंसी anaemia में। इसके अलावा jaundice to haemolytic anaemia. Haemolytic anaemia जैसा मैंने बताया था कि अगर किसी क्रॉनिक कंडीशन की वजह से आरबीसी का डिस्ट्रक्शन ज्यादा तरीके से होने लग जाए तो आरबीसी के डिस्ट्रक्शन की वजह से फिर क्या होगा, उससे बिलीवर्डिन एंड बिलीरुबिन ज्यादा एक्सेस अमाउंट में निकलेगा क्योंकि हीमोग्लोबिन का डाइजेशन होगा। तो जब बिलीरुबिन एक्सेस अमाउंट में निकलेगा तो कौन सी कंडीशन डेवलप होगी? जॉन्डिस की कंडीशन डेवलप होगी। इसमें भी इसकी कंजक्टाइवा के अंदर क्या होगा, ये जो व्हाइट जो नॉर्मल पर, पर्सन के अंदर ये जो पार्ट होता है ये है व्हाइट दिखता है, लेकिन जॉन्डिस के अंदर ये लाइट येलो या फिर डार्क येलो डिस्कलरेशन इसमें देखने को मिलेगा। इसके अलावा फीमेल्स में मेंस्ट्रुअल साइकिल भी डिस्टर्ब देखने को मिल सकती है, उनमें मेनोरेजिया, ओलिगोमेनोरिया, एमेनोरिया की कंडीशन मिल सकती है, जिनकी वजह से anaemia की कंडीशन डेवलप हो सकती है, यानी कि ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। इसके अलावा टैकीकार्डिया मिल सकता है क्योंकि प्रॉपर ऑक्सीजनेशन हो नहीं पा रहा है ब्लड का, तो तो अधिक मात्रा में ब्लड जो है वो लंग्स तक जा सके, इसी वजह से हार्ट जो होगा वो एक्सेस अमाउंट के अंदर या इंक्रीज रेट के अंदर पंप करेगा, जिसकी वजह से टैकीकार्डिया की कंडीशन होगी। इसके अलावा टैकीपनिया मिल सकता है क्योंकि वही सेम रीजन है कि प्रॉपर ऑक्सीजनेशन हो नहीं पा रहा है ब्लड का, तो प्रॉपर ऑक्सीजनेशन करने के लिए टैकीपनिया यानी कि पेशेंट बहुत तेज गति से सांस लेगा ताकि जितनी भी वो एक्सेस अमाउंट के अंदर ऑक्सीजन अपने इनहेल कर सकता है वो करेगा। इसके अलावा डिस्निया देखने को मिल सकता है क्योंकि इसके पीछे भी सेम कारण है कि ऑक्सीजन सेचुरेशन प्रॉपर हो नहीं पा रहा है ब्लड का, और ऑक्सीजन सेचुरेशन हो नहीं पाएगा तो बॉडी के अंदर साइनोसिस की कंडीशन डेवलप हो सकती है या फिर शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होगी क्योंकि ऑक्सीजन प्रॉपर जा नहीं पा रही है। और स्पेसिफिकली कब देखने को मिलेगा? वाइल वॉकिंग और क्लाइंबिंग स्टेयर्स। जब भी वो थोड़ा सा भी काम करेगा या थोड़ी सी भी सीढ़ियां चढ़ लेगा तो पेशेंट में पेशेंट की सांस फूल सकती है, तो उसके पीछे क्या कारण हो सकता है? anaemia. इसके अलावा ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन डिसोसिएशन का जो होगा वो राइट साइड में शिफ्ट होगा। आपने इलेवन ट्वेल्थ के अंदर पढ़ा होगा, ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन कर्व हो, डिसोसिएशन कर्व होता है, जिसमें हीमोग्लोबिन और पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन के बीच में एक कर्व बनता है जो कि इस तरीके से सिग्मोइड कर्व होता है। जब ये कर्व राइट साइड में शिफ्ट होता है, इसका मतलब कि ऑक्सीजन की कमी है। ऑक्सीजन की कमी किस वजह से हो रही है, मैंने बताया, क्योंकि आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है। आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है तो हीमोग्लोबिन का भी डिस्ट्रक्शन हो रहा है, हीमोग्लोबिन का डिस्ट्रक्शन हो रहा है तो ये इसकी ऑक्सीजन केयरिंग कैपेसिटी को इफेक्ट कर रहा है। इसी वजह से ये जो होगा ये राइट साइड में शिफ्ट होगा, देखने को मिलेगा। इसके अलावा न्यूरोमस्कुलर सिम्टम्स मिल सकते हैं, like increased sensitivity to cold, उसको ठंडी चीजों से बहुत ज्यादा सेंसिटिविटी हो जाएगी, हेडेक देखने को मिल सकता है, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, पेशेंट को पेशेंट किसी भी चीज में कंसंट्रेट नहीं कर पाएगा, रेस्टलेसनेस देखने को मिलेगी, हमेशा बेचैन रहेगा, इरिटेबिलिटी देखने को मिलेगी, ड्राउजीनेस यानी कि feeling more sleepy than normal during day, normal during day यानी कि uh, जो एक हेल्दी पर्सन होता है वो जितना दिन के अंदर नहीं सो पाता है या जितना दिन में उसको ड्राउजीनेस फील नहीं होता उससे ज्यादा स्लीपी वो फील करेगा। इसके अलावा डिजीनेस यानी कि फीलिंग अनस्टडी, उसको हल्के से चक्कर जैसे महसूस होंगे, vertigo while standing, specially while standing, dizziness और वर्टाइगो एक दूसरे के हम सिनोनिम मान सकते हैं। वर्टाइगो भी वही के जैसे ही खड़ा होगा तो खड़े होते ही उस पेशेंट को वर्टाइगो यानी चक्कर आने की कंडीशन होगी, फेंटिंग हो सकती है अगर एक्सेस एक्सेसिव anaemia की कंडीशन डेवलप हो सक हो जाए तो। इसके अलावा इजीली फैटिग यानी हल्का सा भी काम करेगा तो जल्दी थक जाएगा, एंड लैक ऑफ एनर्जी, उसमें उत्साह की कमी होगी। अब हम इसको डायग्नोस कैसे करें? डायग्नोस के लिए सबसे पहले यही है कि पेशेंट की कंप्लीट हिस्ट्री ली जाए, then clinical features like pallor, jaundice, hepatosplenomegaly या ब्लीडिंग टेंडेंसी को देखा जाए कि anaemia के पीछे का मेन कॉज क्या है। इसके अलावा लैब इन्वेस्टिगेशन करवाया जा सकता है लाइक सीबीसी, जिसमें कंप्लीट ब्लड काउंट आता है, जिसमें डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, रेटिकुलोसाइट्स एंड platelets वगैरह सभी की, यानी कि एक तरीके से कंप्लीट ब्लड ब्लड के अंदर जो भी पार्टिकल्स होते हैं उन सब का काउंट इसके अंदर आ जाता है। रेटिकुलोसाइट्स काउंट कर सकते हैं, RBC counts, haemoglobin estimation, RBC indices like MCV, MCHC, MCH, peripheral, अगर इन एमसीवी, एमसीएचसी एंड एमसीएच इनको किस तरीके से इनका anaemia में डायग्नोस्टिक टूल के रूप में किस तरीके से महत्व है, इसके ऊपर मैंने anaemia के पार्ट टू में अच्छे तरीके से आपको समझा रखा है एंड पार्ट वन में भी आपको इसका कुछ पार्ट समझने को मिल सकता है। पेरिफेरल ब्लड स्मीयर करवा सकते हैं ताकि हम ये मॉर्फोलॉजिकली हम देख सकते हैं कि ये जो है माइक्रोसिटिक है या फिर एप्लास्टिक है या फिर माइक्रोसिटिक नॉर्मोक्रोमिक है, तो किस टाइप का मॉर्फोलॉजिकल anaemia है ये पेरिफेरल ब्लड स्मीयर से हमें देखने को मिल सकता है। इसके अलावा सीरम आयरन करवा सकते हैं जिसकी नॉर्मल वैल्यू 60 टू 160 माइक्रोलीटर पर डीएल होती है। तो सीरम आयरन से हमें पता चल जाएगा कि पेशेंट में आयरन डेफिशिएंसी तो नहीं है। इसके अलावा ट्रांसफेरिन, ट्रांसफेरिन क्या होता है, ये ही आयरन को ट्रांसपोर्ट करता है। ट्रांस आयरन ट्रांसपोर्ट के अंदर जो मेन प्रोटीन होता है वो ट्रांसफेरिन होता है, क्योंकि आयरन इसी प्रोटीन से जुड़ के बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट होता है एक जगह से दूसरी जगह। तो ट्रांसफेरिन का भी हम, सीरम ट्रांसफेरिन को भी हम यूज कर सकते हैं। इसकी नॉर्मल वैल्यू 280 टू 400 माइक्रोलीटर पर डीएल होती है। सीरम फेरिटिन, क्योंकि फेरिटिन के फॉर्म में ही जो आयरन होता है वो बॉडी के अंदर स्टोर होता है, तो इसी तो सीरम फेरिटिन का भी यूज कर सकते हैं। मेल के अंदर 40 टू 340 माइक्रोलीटर पर डीएल होती है एंड फीमेल के अंदर 14 टू 150 माइक्रोलीटर पर डीएल इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है। इसके अलावा सीरम फॉलेट, फॉलेट का क्यों, ताकि फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी की वजह से जो भी यानी कि मेगालोब्लास्टिक anaemia को पता करने के लिए हम सीरम फॉलेट करवा सकते हैं। इसकी नॉर्मल वैल्यू 6 टू 20 नैनोग्राम पर एमएल होती है। And serum vitamin B twelve का भी हम करवा सकते हैं टेस्ट, जो कि विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी की वजह से जो पर्नीशियस anaemia हो रहा है उसको डायग्नोस करने के लिए करवा सकते हैं। इसकी नॉर्मल वैल्यू 100 टू 1000 पिकोग्राम पर एमएल होती है। और इसको जो नॉर्मल टेस्ट होता है उसको हम शीलिंग टेस्ट भी बोलते हैं, शीलिंग टेस्ट भी बोलते हैं इसको। इसके अलावा बोन मैरो एग्जामिनेशन करवाया जा सकता है ताकि हमें ये पता चल सके कि पेशेंट को कोई ए प्लास्टिक टाइप का anaemia तो नहीं हो रखा है। तो ए प्लास्टिक anaemia के देखने के लिए बोन मैरो एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। अब हम देखते हैं Treatment. Treatment मैंने इसका बहुत ही शॉर्ट एंड सिंपल तरीके से रखा है ताकि आपको आसानी से समझ आ सके। सब सब पहला है कि अगर बहुत ही ज्यादा सडन लॉस हो चुका है ब्लड का तो urgent replacement of whole blood in sudden loss of more than 30% of blood volume, यानी कि अगर क्योंकि बॉडी का ब्लड वॉल्यूम कितना होता है अप्रोक्स 5 लीटर, उस 5 लीटर में से अगर मोर देन 30% यानी 1.5 लीटर से ज्यादा का ब्लड अगर सडन लॉस हो चुका है तो अर्जेंट रिप्लेसमेंट की जरूरत होती है, यानी कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत होती है। It serves to replace volume loss as in blood loss, क्योंकि एक तरीके से ब्लड लॉस हो रहा है तो ब्लड की वजह से वॉल्यूम लॉस भी हो रहा है, तो वॉल्यूम लॉस को रिप्लेस करने के लिए हमें ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत होती है। और oxygen carrying capacity which is diminished when haemoglobin falls down 10 gram per DL, यानी कि हीमोग्लोबिन सॉरी ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से उसकी ऑक्सीजन कैरी कैपेसिटी को भी बढ़ाया जा सकता है ताकि पेशेंट के अंदर जो भी ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो भी Sign & Symptoms हो रहे हैं उनको एक तरीके से कम किया जा सकता है, क्योंकि हीमोग्लोबिन अगर 10 ग्राम पर डीएल से भी नीचे चला जाए तो उसके अंदर ऑक्सीजन केयरिंग सॉरी ऑक्सीजन की कमी की वजह से जो भी Sign & Symptoms होते हैं वो डेवलप होने लग जाते हैं।
तो इसीलिए सडन लॉस के अंदर हमें होल ब्लड ट्रांसफ्यूजन करवाना चाहिए। इसके अलावा आयरन डेफिशिएंसी में जो आ, सबसे आ, सस्ती दवाई कह सकते हैं हम, वो होती है फेरस सल्फेट 325 mg की आती है, ओडी चलती है, यानी कि दिन में एक लेनी होती है before meal for more than six months. इसके अलावा पिल्स ऑफ एस्कॉर्बिक एसिड या विटामिन सी की जो टैबलेट्स होती है 500 mg की, या फिर ऑरेंज जूस का भी यूज किया जा सकता है, क्योंकि ये क्या करती है, आयरन के एब्जॉर्प्शन को इनहेंस करती है, यानी कि विटामिन सी जो होता है वो आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाता है। इसी वजह से जो हमारे पुराने ऋषि थे उन्होंने च्यवनप्राश का निर्माण किया, क्योंकि च्यवनप्राश किससे बनता है, आंवले से बनता है, और च्यवनप्राश को बनाया किससे जाता है, लोहे की कढ़ाई में बनाया जाता है। तो लोहे की कढ़ाई से आयरन के कंटेंट्स आते हैं और च्यवनप्राश में आंवले में क्या होता है, विटामिन सी होता है। तो इसीलिए जो च्यवनप्राश हम खाते हैं तो आयरन का एब्जॉर्प्शन विटामिन सी की वजह से बहुत तेज गति से होता है। इसके अलावा अगर पेशेंट जो है वो इन ओरल थेरेपी को टॉलरेट नहीं कर पा रहा है, अगर इसके कुछ साइड इफेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, तो पेशेंट को हम पेरेंटरल आयरन की भी नीड हो सकती है, जिसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, like weight of patient in kilogram into deficiency of haemoglobin percentage को इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, पॉइंट सिक्स सिक्स से। तो इस फॉर्मूले की वजह से के, के यूज से हम किसी भी पेशेंट के अंदर कितने आयरन की नीड है हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके अलावा for folic acid deficiency point four to one M G of folic acid daily is adequate to correct the deficiency. Folic acid deficiency की वजह से कौन सा होता है, मेगालोब्लास्टिक anaemia होता है। तो मेगालोब्लास्टिक anaemia में फॉलिक एसिड की जो भी कैप्सूल से टैबलेट्स आते हैं point four to one M G के, तो उसका हम यूज कर सकते हैं। इसके अलावा विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी में ओरली क्या किया जा सकता है, one thousand to two thousand microgram के जो कैप्सूल्स होते हैं ओडी के अंदर चलाया जा सकते हैं। तो ये ही सफिशिएंट है विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी को दूर करने के लिए, लेकिन इनका यूज कुछ महीनों तक जरूर करना चाहिए। एंड अगर विटामिन बी ट्वेल्व के कैप्सूल्स की वजह से अगर उनको कोई कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं या फिर सीवियर विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी और उसको जल्दी से जल्दी करेक्ट करना जरूरी होता है, तो हम वन मिलीग्राम ऑफ हाइड्रोक्सीकोबालामिन का I am injection लगा सकते हैं, यानी कि इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाया जा सकता है। लेकिन कब कब लगाना चाहिए, एक वीक में एक से चार बार, यानी कि सप्ताह, एक सप्ताह के अंदर सेवन डेज के अंदर हमें वन टू फोर टाइम्स के अंदर इसको यूज करना चाहिए for rapid correction in severe cases. इसके अलावा underlying condition should be corrected for anaemia due to any chronic disease, यानी कि मान लीजिए अगर anaemia किसी क्रॉनिक डिजीज की वजह से हो रहा है, लाइक रूमेटॉइड आर्थराइटिस की वजह से हो रहा है, ट्यूबरकुलोसिस की वजह से हो रहा है, या कोई भी सो एंड सो डिजीज की वजह से अगर anaemia की कंडीशन डेवलप हो रही है, तो हमें सबसे पहले उस डिजीज को करेक्ट करना चाहिए, क्योंकि जब डिजीज करेक्ट हो जाएगी तो उसकी वजह से होने वाले anaemia से भी हमें छुटकारा मिल सकता है। तो एक तरीके से anaemia के मैंने पार्ट तीन, anaemia को मैंने तीन पार्ट में कंप्लीट करने की कोशिश की है। वैसे तो इसको शॉर्ट फॉर्म में एक ही वीडियो में निपटाया जा सकता था, लेकिन मैंने इसको थोड़ा लंबा तरीके से खींचने की कोशिश की ताकि आपको ये आसानी से समझ में आ सके। तो आशा करता हूँ कि आपको anaemia के ऊपर बनाए गए ये तीन लेक्चर्स बहुत ही पसंद आए होंगे। अगर आपको इस लेक्चर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हो या क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शंस में कमेंट कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके उन कमेंट्स का जवाब दे सकूं। इसी के साथ ही thank you so much. Please like, share and subscribe Shivatwa Ayurveda. Thank you so much.